हमारी धरती मुख्य तौर पर चार परतों से बनी हुई है: inner core, outer core, mantle और क्रस्ट। क्रस्ट और ऊपरी मैंटल को लिथोस्फीयर कहते हैं। ये पचास किलोमीटर की मोटी परत वर्गों में बटी हुई है, जिन्हें टेक्टोनिक Plates कहा जाता है। ये Plates हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल होती हैं। टेक्टोनिक Plates दोनों ही तरह से अपनी जगह से हिल सकती हैं। इसके बाद वो अपनी जगह तलाशती हैं और ऐसे में एक प्लेट दूसरी के नीचे आ जाती है, बिल्कुल ऐसे। ये टेक्टोनिक Plates अपनी जगह से हिलती रहती हैं, लेकिन जब ये बहुत ज्यादा हिल जाती हैं तो भूकंप आ जाता है। मगर सवाल ये है कि ये Plates बहुत ज्यादा क्यों हिलने लगती हैं? तो इसके जवाब के तौर पर यह कहा जा सकता है कि कुदरत से छेड़छाड़ करने पर इन Plates में कंपन होता है। दरअसल धरती के नीचे कई तरह की गैस होती हैं, उनमें दोष के चलते भी भूकंप आ सकते हैं। भूकंप की तीव्रता मापने के लिए रिक्टर स्केल का पैमाना इस्तेमाल किया जाता है। इसे रिक्टर मैग्नीट्यूड टेस्ट स्केल कहा जाता है। भूकंप की तरंगों को रिक्टर स्केल एक से नौ तक के आधार पर मापता है। अब सवाल ये उठता है कि भूकंप आए तो करें क्या? भूकंप आने पर खुली जगह में तुरंत जाएं। घर के अंदर हैं तो मेज या बेड के नीचे छिप जाएं। लिफ्ट का इस्तेमाल बिल्कुल ना करें। सीढ़ियों से भागते हुए न उतरें। रेफ्रिजरेटर, टीवी, गैस तुरंत बंद कर दें। मगर इन सबसे जरूरी है अफवाह न फैलाएं। आज तक ब्यूरो।